पाकिस्तानी शेयर मार्केट में इस वक्त एक बड़ा उलटफेर हुआ है और ऐतिहासिक रिकॉर्ड तोड़ रहा है पाकिस्तान का शेयर मार्केट। बिल्कुल सही सुना आपने। जानेंगे क्या है मामला, अचानक से रातों रात कौन सा खजाना मिल गया है जो कि पाकिस्तान के शेयर मार्केट में उछाल ला रहा है। तो वहीं दूसरी तरफ स्क्रीन पर आप देख रहे हैं एक नया मैप और स्क्रीन पर ये वीडियो देख रहे हैं आप। ये वीडियो एम्बेसी का है वेनेजुएला की, जो अलग-अलग देशों में है और वहां पर मैप बदले जा रहे हैं। इस मैप के बदलने का क्या मतलब है? क्या यहाँ जंग की शुरुआत हो रही है? रूस ने भी यहाँ एंट्री मार ली है और क्या गुयाना भारत से चाहता है कि भारत इसे रोके? जानेंगे भारत काला सोना की इस जंग को रोक पाएगा। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है। CIS News network के इस एपिसोड में आपको जानने को बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। बात करें वेनेजुएला और गुयाना की, तो यहाँ पर जैसा कि हमने आपको कल ही बताया था कि एक हेलीकॉप्टर खो गया है। अब कहा जा रहा है कि सात सवार थे, दो सवार मिल गए हैं, बाकी पांच सवार नहीं मिले हैं। और इस बीच ऐसा लगता है जैसे जंग के आसार डे बाय डे बढ़ते चले जा रहे हैं। आपको बता दें, स्क्रीन पर एक तस्वीर देख रहे हैं, ये तस्वीर अचानक से खूब वायरल भी हो रही है और कहा जा रहा है कि यहाँ जो ये बैठे हुए हैं ये गुयाना के राष्ट्राध्यक्ष हैं, जो भारतीय पीएम को सारी परिस्थितियां समझा रहे हैं और भारतीय पीएम को अपने देश के इस ऑयल फील्ड के बारे में भी बता रहे हैं। अब यहाँ से सवाल ये उठने लगा कि अब वेनेजुएला और गुयाना के बीच में जंग के हालात बन रहे हैं तो आगे क्या होगा। सबसे बड़ी बात ये हुई है कि रूस ने यहाँ एंट्री ली है और रूस का ये कहना है कि आप लोग लड़ो मत, यहाँ पर लड़ाई को आगे मत बढ़ाओ, बातचीत से हल करो। जबकि वेनेजुएला क्या कर रहा है, वेनेजुएला ने चारों तरफ अपनी जितनी भी एम्बेसी है उन एम्बेसियों में भेजना शुरू कर दिया है कि लो ये है नया मैप। स्क्रीन पर आप एक वीडियो देख रहे हैं, यहाँ एम्बेसी में वेनेजुएला के नए मैप को लगाया जा रहा है, जिसके अनुसार गुयाना का जो ये इलाका है, ये एसिक्यूबा, ये इस इलाके को भी इन्होंने अपने कब्जे में दिखलाना शुरू कर दिया है। अब लग रहा है जैसे अब जंग हो जाए कि तब जंग हो जाए। गुयाना की आबादी है मात्र आठ लाख और वेनेजुएला क्या जंग लड़ने को तैयार है? तो आपको बता दें एक चीज, पहली बात कि भारत इस मामले में कैसे मदद कर सकता है, तो शायद ये कहा जा रहा है कि भारत रूस से बात कर सकता है, रूस और वेनेजुएला परम मित्र हैं, तो यहाँ पर ये मामला हल हो जाएगा। तो मुझे ऐसा लगता है भारत को ऐसा करने की कोई जरूरत भी नहीं पड़ेगी और ना ही ये जंग होगा। ऐसा क्यों? तो आपको बता दें, ऐसा इसलिए वेनेजुएला की स्थिति अभी ऐसी नहीं है। वेनेजुएला में खुद महंगाई चरम पर है। हमने कुछ ही दिन पहले आपको बताया था कि यहाँ बोरों में भरकर पैसे ले जाते हैं और थैलियों में सामान खरीद कर लाते हैं। अब जिस देश की स्थिति ऐसी हो क्या वो एक युद्ध लड़ने जाएगा? और दूसरी बात, एक बार को मन बना भी ले, क्योंकि तीन हजार तो सैनिक है मात्र गुयाना के पास, क्या कर लेंगे सारे उठकर अगर चले गए वेनेजुएला से तो गुयाना ऐसे हार जाएगा। तो आपको बता दें, अगर मन बना भी ले तो अमेरिका ने क्या किया है, अपनी वायुसेना को यहाँ भेजना शुरू कर दिया है। मतलब अमेरिका ये दिखा रहा है कि देखो हम गुयाना की तरफ खड़े हैं। अब इतना कुछ जानने के बावजूद मदुरो ने मैप बदल दिया और मैप बदलकर एम्बेसियों में नए मैप लगवा दिए। टेंशन बढ़ा क्यों रहे हैं? अगर जंग नहीं करना है तो टेंशन क्यों बढ़ा रहे हैं? वो कारण भी बताएंगे आपको, पर एक कारण और जान लीजिए। ब्राजील कभी नहीं चाहेगा कि लैटिन अमेरिका में अमेरिका की एंट्री हो, किसी भी देश में नहीं चाहेगा। अब ब्राजील ने अपनी सेना यहाँ तैनात कर दी है, गुयाना से वो बात कर रहा है। इन सब के बीच में वेनेजुएला के मदुरो को आखिर क्या सनक चढ़ी है कि ऐसा कर रहे हैं? तो वो ऐसा इसलिए कर रहे हैं, महंगाई के मार से पहले ही जनता त्रस्त है, भूखे पेट भजन न होइए गोपाला, और जनता के अंदर गुस्सा पहले से है। चलो अभी प्रतिबंध हटा है, लेकिन तुरंत से ऐसा नहीं होगा कि जनता की सारी कष्ट सारा कुछ रातों रात दूर हो जाएगा, वक्त लगेगा। लेकिन चुनाव तो 2024 में ही है, मतलब अगले महीने से शुरुआत हो जाएगी चुनावी दौर का। इतने सालों तक कष्ट देने वाले मदुरो आखिर जीतेंगे कैसे? तभी जीतेंगे जब जनता के मन में ये भावना हो कि हमारे लिए मदुरो ही शक्तिशाली हैं। देखो ऐसे हालातों में भी मदुरो देशभक्ति सब में जगा रहे हैं। अब कहा जा रहा है कि दरअसल असल प्लान यही है कि मदुरो को आने वाला इलेक्शन जीतना है। खैर जो भी प्लान हो, ये युद्ध ना हो तो बेहतर है। इस युद्ध के होने से सभी को बड़ा कष्ट है। यहाँ पर आप देख रहे हैं पीएम मोदी भी बड़े टेंशन में नजर आ रहे हैं। वेनेजुएला से भी संबंध है, गुयाना से भी संबंध है, यहाँ से भी हमें ढेर सारे तेल वेल मंगवाने थे। खैर अब जहाँ एक तरफ वेनेजुएला और गुयाना का टेंशन आने वाले दिनों में पता चलेगा क्या होता है, क्या यहाँ राष्ट्रपति पुतिन कोई बड़ा गेम कर देते हैं और यहाँ पर युद्ध हो जाता है तो फिर थोड़ी अलग बात हो जाएगी। पर रूस की भी आर्थिक स्थिति ऐसी नहीं है कि वो अमेरिका की तरह इधर उधर पैसे बांटता फिरे, खुद उसे भी फाइनेंशियल प्रॉब्लम देखनी पड़ रही है। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ एक अजीब सी बात हुई है, और ये बात हुई है पाकिस्तान के शेयर मार्केट में। आपको बता दें, स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख रहे हैं आप, अरब न्यूज का एक आर्टिकल है। पाकिस्तान का स्टॉक मार्केट एकदम ऐतिहासिक छियासठ हजार पॉइंट को पार कर गया है। एक महीने दो महीने पहले ये शेयर मार्केट काम कर रहा था पचास हजार पॉइंट पर, अचानक से छियासठ हजार पॉइंट, ये कौन सी लॉटरी लग गई है? तो आपको बता दें, कहा जा रहा है कि कई सारी चीजें पाकिस्तान के अंदर एक साथ हो रही हैं। पाकिस्तान में महंगाई लंबे वक्त से काबू के बाहर चल रही है। बिजली, पानी, पेट्रोल, डीजल और जरूरी खाद्य पदार्थों के दाम तो आसमान छू रहे हैं। बीते सप्ताह देश में महंगाई दर 40 प्रतिशत के पार पहुंच गई। सिर्फ महंगाई ही नहीं, एक साथ कई संकटों से घिरा हुआ है। पाकिस्तान में सुरक्षा संकट गहराया हुआ है, आए दिन हमले हो रहे हैं। देश की राजनीतिक स्थिति भी बहुत ठीक नहीं है। महामारी और पिछले साल सिंध में आए भीषण बाढ़ से देश उबर नहीं पाया है। लेकिन इनकी कमियों के बावजूद पाकिस्तान का स्टॉक एक्सचेंज लगातार कुलाचे भर रहा है। डॉन की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज इस शुक्रवार को एक ही दिन में पैंसठ हजार पॉइंट से छियासठ हजार रिकॉर्ड पॉइंट पहुंच गया। पाकिस्तान का प्रमुख स्टॉक इंडेक्स के एस ई हंड्रेड पंद्रह सौ पाँच अंक या दो दशमलव तीन तीन प्रतिशत की बढ़त के साथ छियासठ हजार दो सौ तेईस के ऐतिहासिक हाई लेवल पर बंद हुआ। इसी साल अक्टूबर को पाकिस्तान शेयर बाजार पचास हजार पॉइंट से नीचे में कारोबार कर रहा था, लेकिन दो महीने से भी कम वक्त में सोलह हजार पॉइंट से अधिक उछाल भर चुका है। अब इस उछाल की वजह क्या है? पाकिस्तानी शेयर बाजार में आए इस उछाल की वजह रुपए में स्थिरता, विदेशी निवेश और इस्लामिक बॉन्ड के माध्यम से 90 अरब रुपए जुटाने की सरकार की योजना को माना जा रहा है। बीबीसी की एक रिपोर्ट के मुताबिक नवंबर महीने में पाकिस्तानी शेयर बाजार में विदेशी निवेश साढ़े तीन करोड़ डॉलर का हुआ। ये निवेश छह साल में सबसे ज्यादा है। इतना ही नहीं, दिसंबर के पिछले हफ्ते में ही विदेशी निवेशकों ने 10 लाख डॉलर का निवेश कर दिया है। पाकिस्तानी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक सरकार ने बॉन्ड की तीन नीलामियों के माध्यम से 90 अरब रुपए जुटाने की योजना बनाई है और इसमें लगातार कोशिश कर रही है। इसके अलावे आईएमएफ का पैकेज और आईडीबी बैंक का 655 मिलियन डॉलर, कहीं ना कहीं ये सारी चीजें हैं जिसकी वजह से पाकिस्तान के शेयर मार्केट में उछाल देखने को मिल रही है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।